लालू यादब से बच कर रहना होगा बीजेपी को क्योंकि लालू यादब की भविश्वानी कहीं सही सावित हो गई तो क्या होगा नरेंद्र मूदी का नमस्कार मैं श्वेत और आप देख रहे हैं न्यूस को नेशन बिहार के राचुति गलियारों में इन दिनों लालू यादब की भविश्वानी को लेकर काफी जादा चर्चाए हो रही है लालू यादब ने कुछ समय पहले बीजेपी को लेकर बिहार में इंडिय सरकार को लेकर और केंद्र में बनी तीसरी बार नरेंद्र मोदी की सरकार को लेकर बड़ी भविश्वानी करती थी लालुयादब ने कह दिया था कि अगस्त के महीने में केंद्र की सरकार गिर जाएगी अब इसको लेकर बिहार में राजनिती शुरू हो गई है लालु यादब के इस भविश्वानी को लेकर जहां एक तरफ समरार्च चोधरी से लेकर विजय कुमार सिन्हा बीशपी के तमाम नेताओं के तरफ से बयान भी सामने आए है कई नेताओं ने तो यहां तक कह दिया है कि लालु यादब की अब उम्र हो गई है अब उनके बिमारी वाले दौर चल रहे हैं इसलिए वो इस तरह की बयान दे रहे है वहीं दूसरी और बिहार के डप्टी सियम विजय कुमार सिन्हा ने तो इतना तक कह दिया कि लालू यादव धीरे-धीरे डिप्रेशन में जा रहे हैं इसलिए इस तरह की बयान वो देते हुए नजर आ रही है अब वहीं दूसरी और लालू यादव ने जो भविश्वानी की है वस्भविश्वानी को लेकर बिहार के राचनिती गलियारों में एक और चर्चा जो है वो तेज हो गई है चुनाब दो हजार चौबिस की हर बाज़ी लगभग बलो ने खेल ली है पर आरज़डी सुप्रीमो लालू यादव ऐसे राचनितिक हैं जो लोगसभा चुनाब रिजल्ट के बाद भी सत्ता की लड़ाई की खातिर एक और बाज़ी खेलना चाते हैं वो भी कोई अब रोक्ष रूप से नहीं तूटा ठोक के चुनाबी कुरसी पाने की खातिर या कहलो की नरेंदर मोदी की सरकार को गिराने के लिए राज़नितिक विसाद भी बिछा दी है दरसल राज सुप्रीमो लालु पिशाद यादव की राज़नितिक जगत में इन दिनों काफी जादा उनके बयान को लेकर हलचल मच गई है ति यादव ने पार्टी के इस थापना दिवस के मौके पर अगस्त में केंदरिये की इंडिये सरकार गिरने की बात कहकर राज़नितिक जगत में हलचल मचा दी है अपने अपने इस कतन के निर्थार्ट कहते भी ये सरकार चूकी बैसाखियों के सहारे चल रही है इसलिए सरकार जादा दिनों तक चलने वाली नहीं है यहां तक की लालु यादब ने ये भी कह डाला है कि कुछ महीने बाद बिहार में मध्यावदी चुनाब होंगे तब तजश्वी यादब के नेतुरित में महागटबंदन की इस्थिर सरकार बनेगी सुप्रीमो लालु यादब के इस वयान के बाद राज़िति गलियारों में काफी जादा हलचल मच गई है एक तरफ कहा जा रहा है कि लालु यादब ये मान कर चल रहे हैं कि केंद्र में इंडिये की सरकार कोई अपार बहुमत वाली सरकार नहीं है तो दूसरी और नतीश कुमार और चंदरबावु नायडू जैसे मतवकांची राज़िति के हैं प्रारंब है तो पीम नरेंद्र मोदी के लटके जटके को गटवंदन के नाम पर जेल गये हैं पर अब ये असंतुस्ट्री करन के रत पर सवार हैं खास कर विशेस राज़ का दरजा और बड़े आरक्षन के प्रतीशत को नौवी अनुसूची में शामिल कराने को लेकर जदियू ने तो रास्ट्रे कार करने की बैठक में ये सब प्रस्ता भी पारित किया है चर्चा ये भी है कि लालू यादब मानते हैं कि देर सविर नतीश कुमार का विहार के प्रती प्रेम जागेगा तब वो लाइक माइंड़ में कहीं लालू यादब एक तरफ से प्लेटफॉर्म उपलब कराएंगे और वो वही प्लेटफॉर्म होगा जहां ओफर जो हैं व बयान को लेकर बिहार की राचनती गल्यारों में इतनी ज़्यादा चर्चाएं क्यों देश हैं क्योंकि मुखमंतर नतीश कुमार ने पहले ही साफ साफ कह दिया है कि अब वो कहीं आने जाने वाले नहीं हैं अब वो जहां चले गए हैं वहीं पर रहने वाले हैं और दो हज न कहें बिहार की राज़ती गलियारों में चर्चाएं तेज हो गई हैं और अब लालुप शाद यादर के इस बयान को लेकर हर लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया भी देते हुए नजर आ रहे हैं